Hello everyone, welcome back to homework corner. I hope you all are safe and healthy. आज हम करने वाले हैं मैथ्स, और हमारे मैथ्स में हम जो हमारा topic है वो करेंगे टाइम। देखिए, बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट की वजह से जो है वीडियो थोड़ा सा डिले हो जाती है, सॉरी फॉर that. लेकिन टाइम की जो रिक्वेस्ट थी काफी दिनों से आई हुई थी, तो आज हम टाइम करेंगे। उसके बाद मैं वन बाय वन आप सभी की रिक्वेस्ट को जो है पूरा करूंगी। सो, सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है twelve midnight to twelve noon का जब हम काउंट करते हैं तो उसे हम ए एम कहते हैं। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आप बेसिक से जानना चाहते हैं कि ए एम की फुल फॉर्म क्या होती है, पी एम की फुल फॉर्म क्या होती है, हाफ क्वार्टर या क्वार्टर टू हाफ पास्ट, तो आप मेरी एक वीडियो है जो कि क्लास सेकंड और थर्ड की मैंने बनाई है Time and Calendar की, आप वो देख सकते हैं। उसमें मैंने बहुत ही डीपली और बेसिक से एवरीथिंग जो है, मतलब जो भी कुछ होता है एक्सप्लेन किया है, तो आप मेरी वो वीडियो भी जाकर देख सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब twelve noon to twelve midnight होता है पी एम, यानी कि दोपहर बज गए, दोपहर के बारह हो गए, उसके बाद से रात के बारह बजे तक हम पी एम लिखेंगे टाइम, और रात के बारह बजे के बाद दोपहर बारह बजे तक हम ए एम लिखेंगे। सो वन आवर में होती है सिक्सटी मिनट, सिक्सटी मिनट में होते हैं छत्तीस सौ सेकेंड, एक मिनट में होता है साठ सेकेंड, वन लीप ईयर में होता है three hundred sixty six days and one week में होते हैं सेवन डेज। सो ये छोटी छोटी चीजें हैं, ये आपको पता है, इसलिए यहाँ पे मैंने ज्यादा मेंशन नहीं किया है। Let's focus on the question जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने कोशिश की है कि मैं एक एक हर क्वेश्चन को जो इसमें इंक्लूड करूं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको कराने वाली हूं एडिशन, जो कि लास्ट का क्वेश्चन है, लेकिन मैं पहले ही करा रही हूं। एडिशन हम कैसे करते हैं, देखिए हमें four hour twenty minutes forty second को ऐड करना है three hour fifty minutes and twenty five seconds के साथ। तो देखिए कैसे हम ऐड करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आ, ये लास्ट का है इस वर्कशीट का, लेकिन मैं पहले करा रही हूँ। इसका रीजन ये है कि आपको पहले, क्योंकि प्रॉब्लम यहीं पर आती है, बाकी कन, जो कन्वर्ट करने का काम होता है वो हम इजीली कर लेते हैं। तो एक क्वेश्चन हम प्लस का देखेंगे, एक माइनस का देखेंगे, फिर बाकी वर्कशीट बाद में करेंगे। सो uh, देखिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे जब हम इनको ऐड कर रहे हैं तो कितने हो गए हमारे सिक्सटी फाइव सेकेंड्स हो गए, लेकिन हमें पता है कि सिक्सटी फाइव सेकेंड्स एक मिनट में साठ सेकेंड होते हैं, तो यहाँ पे साठ तो पूरे हो चुके हैं, उससे ऊपर जो होगा हम वही लिखेंगे, बाकी को हम एज अ कैरी काउंट करेंगे। क्या करेंगे, एज अ कैरी, लेकिन सिर्फ वन कैरी काउंट करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मिनट है और साठ सेकेंड में कितना बन रहा है, एक मिनट बनता है, तो यहाँ वन कैरी आ गई, यानी कि वन मिनट एक्स्ट्रा हो गई है, ऊपर हो गई है, साठ से ऊपर होती एक मिनट हो गई है, तो यहाँ हम जीरो फाइव लिखेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, अब इन दोनों को ऐड करते हैं।
सो, यहां पहले हमारा कितना हो गया है, सेवेंटी हो गया है। कितना हो गया है, सेवेंटी हो गया है। तो आप ध्यान से देखिए सेवेंटी। अब हमें पता है जब सिक्सटी मिनट हो जाती है तो वन आवर हो जाता है। कितना हो जाता है, वन आवर हो जाता है। यानी कि वन कैरी हम इधर लगा दें, एक घंटा पूरा हो गया। अब यहां से सिक्सटी चला गया तो कितने रह गए, टेन मिनट्स। तो यहां लिख देते हैं टेन मिनट्स। अब ध्यान रखिए क्योंकि एक कैरी पीछे से भी हम लेकर आए हैं तो ये कैरी और ऐड कर देंगे तो टेन में वन ऐड कर देंगे तो हो जाएगा इलेवन मिनट्स। कितनी हो जाएंगी, इलेवन मिनट्स। इसके बाद फोर और थ्री को हमने ऐड किया तो सेवन और वन पीछे से कैरी है तो एट आवर्स। कितने हो गए? I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब मैं एक क्वेश्चन और आपको समझाती हूँ। ऐसे ही मैं लिख रही हूँ यहाँ पे आवर, मिनट और सेकंड को प्लस करके दिखाती हूँ मैं आपको। सपोज करिए यहाँ पे हमने लिखा है फिफ्टी, ट्वेंटी, फोर्टी और ये सिक्स। अब हमें इन्हें ऐड करना है तो हम कैसे ऐड करेंगे? देखिए सेकंड में यहाँ पे कितना बन रहा है, सिक्सटी बन रहा है। अब हमें पता है सिक्सटी सेकंड हो गई तो कितना हो गया, एक मिनट हो गई। तो यहाँ पे तो हम वन कैरी कर देंगे और सेकंड में हम यहाँ लिख देंगे जीरो जीरो, क्योंकि हमारे पास कोई भी सेकंड नहीं है। सारी जितनी भी सेकंड्स थी वो मिलके क्या बन गई, एक मिनट बन गई। अब देखिए फिफ्टी एंड ट्वेंटी कितने हो गए, सेवेंटी, तो यहां हम लिख देंगे सेवेंटी। लेकिन ध्यान रखिए जैसे ही सिक्सटी मिनट हो जाता है हमारा वन आवर हो जाता है, तो यहाँ पे तो वन कैरी आ जाएगी क्योंकि एक घंटा ऊपर हो गया तो आवर के पास रख देंगे। लेकिन यहाँ पे कितना हो जाएगा, टेन। कितना हो जाएगा हमारा, टेन रह जाएगा क्योंकि साठ तो ऊपर हो गए, दस मिनट ऊपर हुए हैं और यहाँ पे एक वन कैरी है तो ये टोटल हो जाएगा इलेवन। कितना हो जाएगा, इलेवन मिनट्स। कितनी हो जाएंगी, इलेवन मिनट्स हो जाएंगी। और यहाँ पे फाइव और सिक्स इलेवन और वन ट्वेल्व our हो जाएंगे। I hope आपको ये एडिशन इस तरीके से समझ आ गई हो। अब मैं आपको सिखाती हूँ सब्ट्रैक्शन। देखिए एडिशन तो हम कर लेते हैं लेकिन सब्ट्रैक्शन में और ज्यादा प्रॉब्लम आती है जब नंबर हमें घटाने में प्रॉब्लम होती है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखो यहाँ पे सेवन में से एट सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, थ्री में से फोर सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता। क्या करेंगे, कैरी लेंगे। क्या करेंगे, कैरी लेंगे। जो मिनट है उनसे हम बोलेंगे हमें एक कैरी दे दो भाई। लेकिन जब मिनट कैरी देगा ना तो एक कैरी नहीं देगा। एक मिनट का मतलब होता है साठ सेकंड। जब एक मिनट अपनी एक कैरी देगा इसका मतलब वहां से सेकंड के पास कितनी आएगी, साठ सेकंड आएगी, क्योंकि सेकंड है। मिनट तो एक कैरी देगा लेकिन क्योंकि सेकंड है तो उसके पास तो सिक्सटी सेकंड आएगी। तो इसका मतलब जब हम इस सिक्सटी इसमें जोड़ देंगे भाई तो ये हो जाएगा नाइन्टी सेवन। ये मैं पेंसिल से लिख रही हूँ नाइन्टी सेवन। अब नाइन्टी सेवन में से फोर्टी एट को सब्ट्रैक्ट करना इजी है। कितना आ जाएगा फिर यहाँ पे हमारा नाइन और फोर, फोर्टी नाइन। कितना आ जाएगा, फोर्टी नाइन आ जाएगा। अब चलते हैं आगे की तरफ। अब क्योंकि सेवनटीन ने वन कैरी दी थी ना किसको, इसको, तो एक मिनट हो गया भाई कम। कितना हो गया, एक मिनट कम हो गया। तो यहां रह जाएगी सिक्सटीन मिनट्स। कितनी रह गई, सिक्सटीन मिनट्स। अब सिक्सटीन में से ट्वेल्व गया फोर। अब अगर यहां पे फोर मिनट्स आ गई एंड सेवनटीन में से सिक्स गया इलेवन, तो eleven hour four minutes forty nine seconds हो गए। एक और क्वेश्चन देखते हैं सब्ट्रैक्शन का। तो ध्यान रखिए हम जितने भी क्वेश्चन करेंगे प्लस माइनस के सारे इसी तरीके से करेंगे। सो, देखिए यहाँ पे सेकंड सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, यहाँ से हम वन कैरी लेंगे और ये हो जाएगा हमारा सिक्सटी फाइव। कितना हो जाएगा सिक्सटी फाइव। तो सिक्सटी फाइव में से थर्टी फाइव गया, थर्टी सेकेंड्स रह जाएंगे हमारे यहाँ पे। उसके बाद अब क्योंकि नाइन ने वन कैरी इसको यहाँ पे दी थी तो यहाँ पे रह गया एट। अब देखिए एट मिनट्स में से फोर्टी मिनट्स को सब्ट्रैक्ट करना मुश्किल है, तो अब हम यहां से कैरी लेंगे। अब जो ट्वेल्व है ये तो वन आवर में है, जब ये एक घंटा इसको कैरी देगा, सॉरी मेरी आवाज थोड़ी कम हो गई, जब ये एक घंटा इसको कैरी देगा तो यहाँ पे सिक्सटी मिनट्स जाएंगे, क्योंकि ये तो अपनी एक कैरी दे रहा है, यानी कि घंटे है तो एक घंटा दे रहा है, लेकिन मिनट्स के पास तो सिक्सटी जाएंगे, तो ये हो जाएगा सिक्सटी एट। कितना हो जाएगा सिक्सटी एट। अब इसमें से हम फोर्टी को घटा सकते हैं तो ये हो जाएगा ट्वेंटी एट मिनट्स। अब क्योंकि एक घंटा उसने इधर कैरी दिया था तो ये हो जाएगा इलेवन और इलेवन में से सिक्स गया फाइव आवर्स। आपके स्टेटमेंट वाले सम हो या फिर ऐसे प्लस माइनस हो, सभी इसी तरीके से होंगे। जब हम कैरी लेंगे तो यहाँ पे सिक्सटी होगा मिनट्स में, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, तो इस सो इस तरीके से ये जो कैरी है वो वर्क करे। आइए अब हम देखते हैं हमारी वो वाली वर्कशीट जो कि मैंने शुरू में की थी। अब वो वाले सम देखते हैं जो हम जिनमें हमें कन्वर्ट करना है। पहला हमारा क्वेश्चन है convert convert the following to twelve hour clock time. यहाँ पे मैंने ट्वेंटी our जो फॉर्मेट होता है उसमें दिया हुआ है टाइम। अब हमें इसको चेंज करना है ट्वेल्व आवर में, तो देखते हैं कैसे करते हैं। देखिए सबसे पहले तो जो हमारा अठारह सौ चालीस जो लिखा हुआ है इसको हम टाइम में कैसे शो करते हैं, एटीन फोर्टी, यानी कि अठारह बजकर चालीस मिनट हो गए हैं। सो, और हम जब ट्वेल्व आवर का होता है उसे हम कैसे शो करते हैं, ट्वेल्व आवर को इस तरीके से शो करते हैं। सो, अब हम क्या करेंगे, इसमें से हम ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, माइनस ट्वेल्व जीरो। सो यहाँ पे जो टाइम आ जाएगा वो हो जाएगा हमारा six hour forty minutes, six hour forty minutes. अब बात आती है कि ये पी एम है कि ए एम है। तो देखिए ये है पी एम, क्योंकि ये जो भी नंबर हमारे ट्वेल्व से ऊपर होंगे यहाँ पे आवर्स, हमारे जो भी आवर्स यहाँ पे ट्वेल्व से ऊपर होंगे वो सारे पी एम में होंगे, क्योंकि बारह बजने के बाद, दोपहर के बारह बजने के बाद हम तेरह काउंट करने लग जाते हैं। यानी कि जब वन ओ क्लॉक होता है, वन पी एम होता है, उसको हम twenty four hour format format में क्या बोलेंगे कि थर्टीन ओ क्लॉक हो गए हैं। तो ये होगा हमारा पी एम। क्या होगा, पी एम होगा। इसी तरीके से इसे भी हम कैसे शो करेंगे, और जब हम इसमें से ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट करेंगे, अब ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी एटीन से नीचे है। सो, हमें इसको इसमें से ट्वेल्व को सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है। सीधा सीधा हम बोल देंगे कि जो ट्वेल्व ये जीरो टू टेन जो आवर्स है हमारे, ये हो गया है, इसका टाइम है two ten A M, two hour ten minutes A M, क्योंकि ये हमारे जो रात के बारह बजे है, फिर एक बजा दो बजा, ये उसकी बात हो रही है। मैंने कहा था यहाँ पे जब ट्वेल्व से ऊपर होंगे तो हम उसमें पी एम लिखेंगे और उसमें से ट्वेल्व सब्ट्रैक्ट करेंगे, अदरवाइज हम सीधे सीधे इसी तरीके से जो अपने टाइम को दिखाएंगे। सो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कैसे कर रहे हैं हमें। सीधा जब यहाँ पे अबव ट्वेल्व हो तो ट्वेल्व माइनस करेंगे, अगर ट्वेल्व से नीचे तो डायरेक्ट हम ऐसे उस टाइम को शो कर सकते हैं, उसमें आएगा ए एम और इसमें आएगा पी एम। आइए अब आगे बढ़ते हैं। Convert the twelve hour clock time into twenty four hour clock time. अब देखिए हमें जो ये ट्वेल्व आवर फॉर्मेट में दिया हुआ है और ट्वेंटी आवर क्लॉक के फॉर्मेट में चेंज करना है। तो देखिए यहाँ पे ए एम है, क्या है, ए एम दिया हुआ है। तो यहाँ पे ये जो टाइम है, देखिए सबसे पहले तो जो नाइन है, ये इसका मतलब क्या है कि nine hour and fifty minutes, ठीक है, फिफ्टी मिनट्स है। और ये कब है, आफ्टर मिडनाइट है, आफ्टर मिडनाइट के बाद है। कब है, आफ्टर मिडनाइट है, ये टाइम आफ्टर मिडनाइट है। तो मिडनाइट से नून तक हम ए एम करते हैं और वहां पे हमें जो है उसमें ट्वेल्व ऐड करने की जरूरत नहीं होती। सो देयरफॉर जो नाइन फिफ्टी ए एम होगा हमारा वो हो जाएगा जीरो नाइन फिफ्टी आवर्स। जैसा कि मैंने अभी आपको पीछे दिखाया था, बिल्कुल उसी तरीके से हम आगे जीरो लगा देंगे, नाइन फिफ्टी आवर्स करके दिखा देंगे। अब यहाँ पे पी एम, ये इंपॉर्टेंट है समझना कि अभी टाइम क्या हुआ है, ten hours and fifty five minutes. अब ये जो टाइम है पी एम है, यानी कि आफ्टर नून है, नून के बाद का है। तो यहां हम क्या करेंगे, सो देयरफॉर जो टाइम होगा वो क्या होगा, we have to sorry we had sorry we have to add twelve जो आवर है इसमें हमें जोड़ना होगा। तो ten fifty fifty five plus twelve ये इसमें ऐड करना होगा, तो हमारा टाइमिंग हो जाएगा twenty two and fifty five, ठीक है, twenty two and fifty five हो twenty two and fifty five हो जाएगा। और ट्वेंटी आवर फॉर्मेट में अगर करेंगे तो इतने आवर्स हो जाएंगे हमारे।
I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है कन्वर्ट the following. अब नाइन आवर को हमें मिनट में चेंज करना है, तो हमें पता है कि वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं भाई, सिक्सटी मिनट्स होते हैं। तो यहां पे nine multiply sixty, five forty minutes. Next हमारा seven week into the days. तो हमें पता है वन वीक में कितना होते हैं भाई, सेवन डेज होते हैं। तो सेवन वीक को सेवन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, forty nine days, forty nine days. एक वीक में सात, दूसरे में फोर्टीन, तो forty nine days. Four month twenty three days को हमें कन्वर्ट करना है इनटू डेज में। तो देखिए यहाँ पे हम मानकर चलते हैं कि वन मंथ में थर्टी डे होते हैं। देखो किसी में थर्टी वन भी होता है, लेकिन हम मान के चलते हैं कि थर्टी डेज का ही हम आ, मान के चलते हैं। सो यहाँ पे four multiply thirty plus twenty three days, क्योंकि ऑलरेडी डेज में है, तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा one twenty days plus twenty three days, और जब हम इन्हें ऐड कर देंगे तो वन फोर थ्री डेज यानी कि वन हंड्रेड फोर्टी थ्री days हो जाएगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एट इयर्स इनटू मंथ। आठ साल को मंथ में करना है, तो हमें पता है कि एक जो मंथ होता, एक वन ईयर होता है उसमें ट्वेल्व मंथ्स होते हैं। वन ईयर में कितना होते हैं, ट्वेल्व मंथ्स होते हैं। तो एट ईयर में कितने हो जाएंगे, नाइन्टी सिक्स मंथ। अब हमें करना है एट हंड्रेड फोर्टी मिनट्स को आवर में चेंज करना है। तो हमें पता होता है कि सिक्सटी जो मिनट्स होती है उसमें वन आवर होता है, सिक्सटी मिनट्स में वन आवर होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको डिवाइड कर देंगे। क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। सो ये हो जाएगा हमारा फोर्टीन आवर्स। कितने हो जाएंगे, चौदह घंटे। अब हमें करना है नाइन हंड्रेड सिक्सटी सेकेंड्स को मिनट में। अब हमें पता है कि एक जो मिनट होती है उसमें सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं, तो यहाँ पे सेकेंड्स दिया हुआ है, सो हम इसे सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा सोलह मिनट्स। कितने आ जाएंगे, सोलह मिनट्स। I hope आपको क्लियर हो गया हो। यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो सकती है कि किस में डिवाइड करें और किस में मल्टीप्लाई करें, तो मैं आपको बता देती हूँ। जब चीजें मिनट्स है और हमें आवर में चेंज करना है, यानी कि बड़े उसमें चेंज करना है, तो हम डिवाइड करेंगे। जैसे सेकंड है और मिनट ज्यादा मतलब बड़ा है तो उसमें चेंज कर रहे हैं तो डिवाइड करेंगे। और अगर कोई चीज क्वांटिटी में बड़ी है, जैसे आवर ज्यादा होते हैं और हमें कम में करना है, जैसे पीछे मैंने अभी आपको कराया था, तो हम मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे एट आवर्स जो एट ईयर्स है बहुत ज्यादा होते हैं, लेकिन मंथ्स में करना है, कम उसमें करना है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे। सो the most important. सो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.